वेस्ट बेंगॉल के गैंगेटिक रीजन में बने डीब डिप्रेशन के कारण जारखन में लगातार दो से धाई दिनों से बारिस हो रही है जमाजम बारिस हो रही है जिसके वज़े से आम लोगों की परसानिया बढ़ी हुई है राची में बहुत ज़्यादा समस्या नहीं दिख रही है लेकिन बारिस के वज़े से कम्यूटिंग को लेकर समस्या है परसानिया है लेकिन जल जमाओ जैसी समस्या फिलहाल दिख नहीं रही है ना वैसी कोई खबर है लेकिन कई ऐसे जिले हैं जहां के लिए ओरेंज और यलो विभाग के तरफ से अलर्ट किया गया है हिदायत दिया गया है कि पेड़े जो है सडकों पेड जो है वो गिरने की भी घटना जो है देखने को मिल सकती है ऐसे में एहतियात बरतने की अपील जो है वो की गई है और वैसे सहर जहां नदी है या नदी के टटमंट पे बना वहाँ पे जल स्तर जो है वो बढ़ रहा है ऐसे में अलर्ट जारी किया गया है हलाकि राहत की बात ये है कि राची जैसे जो सहर है वहाँ साम्स के बाद मौसम विबाग का अनुमान है कि राहत जो है वो देखी जा सकती है और बारिस के रफ्तार पे रोक लगेगा अब कुछ जो नौर्ट के इलाके हैं वहाँ पे यानि पलामू गढ़वा जैसे इलाके जो है वहाँ पे कल भी बारिस देखने को मिल सकती है लेकिन राची जैसे सहरों में ये कम सकता है और कई जगा पे भाड़ी बारिस हुई है वहाँ पे 100 mm बारिस भी दर्ज किया गया है एक ही दिन में तो ऐसे सूरत में बारिस को लेकर परिसानिया लोगों की बढ़ी हुई है और हवा का रफतार जो है वह वैसे आज कम है लेकिन अगर हम लोग बात करें रवीवार की तो रवीवार को हवाय भी चल रही थी और बिलकुल साइकलोनिक जो है वो महौल बनावा था, यही वज़ा है कि प्रधान मंत्री का चौपर जो है वो भी नहीं उड़ पाया था, जमसेदपूर में उन्हें परिवर्तन महा रैली को संबोधित करना था, लिहाजा उनको जो है रोड़ वे से जाना पड़ा था, सरक का इस्तिमाल करना पड़ा था, उनको यहाँ से जमसेदपूर पहुँचने में दो घंटे का वक्त लगा था, वापसी में भी सबा दो घंटे से ज़्यादा का वक्त लगा था, तो इतना ज़्यादा ट्रैवल करके सायद प्रधान मंत्री पहली बार किसी रैली को संबोधित करने के लिए पहुँचे थे, तो मौसम का मिजाज इस तरह का था, लेकिन ये है साफ के प्रधान मंत्री सडक मार्क से वहाँ जाना प्रेफर किया उन्होंने, क्योंकि चौपर उड़ नहीं सकता था, तो मौसम का हाल इसी से समझा जा सकता है, कि हेलिकॉप्टर उसको भी उड़ने में वो भी नहीं उड पाई और लगतार बारिज जो हरी है, उससे कहीं न कहीं जिंदगी के रफ्तार पे बेसक असर पड़ा है, कैमरामन राकेस तिवारी के साथ सतीजीत कुमार राची आज तक